यीशु मसीह के नाम से आपका फिर से एक बार स्वागत है। हम रोमियो का अध्ययन कर रहे हैं और आज हम सातवां अध्याय शुरू कर रहे हैं। जैसा कि मैंने पिछले सप्ताह बताया था, यह खंड आत्मिक उन्नति के बारे में है, पवित्रकरण के बारे में है। आपका उद्धार हुआ है अनुग्रह से और आप धर्मी ठहराए गए हैं अनुग्रह से। और पिछले सप्ताह हमने देखा कि आपकी आत्मिक उन्नति भी होती है केवल और केवल अनुग्रह से। हम अनुग्रह से जीते हैं। इसका अर्थ यह कदापि भी नहीं है कि जो हम जो चाहे कर सकते हैं, हम व्यवस्थाहीन बन जाए, इसका मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पर यह भी जरूरी है कि हम व्यवस्था को भी समझें। व्यवस्था का क्या मायने है हमारे लिए। व्यवस्था एक समय में एक उद्देश्य से दी गई थी, पर यह सोच कि व्यवस्था हमें आत्मिक उन्नति पैदा कर सकती है, हमें बेहतर बना सकती है, यह बाइबल सम्मत बिल्कुल भी नहीं है। अब हम व्यवस्था के अधीन नहीं है क्योंकि हम अनुग्रह के अधीन हैं। फिर भी कई यीशु विश्वासी हैं जो व्यवस्था के हिसाब से चलकर एक पवित्र जीवन जीने की कोशिश में लगे हुए हैं। छठे अध्याय में पौलुस ने बताया था कि जब हम विश्वास के द्वारा यीशु के साथ एक हुए तो हमारा पुराना व्यक्तित्व उसके साथ क्रूस पर मर गया और हम पाप के लिए मर गए। पर हम केवल पाप के लिए ही नहीं मरे, हम व्यवस्था के लिए भी मर गए। सुनिए, पौलुस एक विवाहित स्त्री का उदाहरण देता है। मैं आपको रोमियो सात एक से सात तक पढ़कर सुनाता हूं। हे भाइयों, क्या तुम नहीं जानते, मैं उन लोगों से कह रहा हूं जो व्यवस्था को जानते हैं, कि व्यवस्था का शासन किसी व्यक्ति पर तभी तक है जब तक वह जीता है। उदाहरण के लिए एक विवाहिता स्त्री अपने पति के साथ विधान के अनुसार तभी तक बंधी है जब तक वह जीवित है, किंतु यदि उसका पति मर जाता है तो वह विवाह संबंधी नियमों से छूट जाती है। पति के जीते जी यदि किसी दूसरे पुरुष से संबंध जोड़े तो उसे व्यभिचारिणी कहा जाता है, किंतु यदि उसका पुरुष मर जाता है तो विवाह संबंधी नियम उस पर नहीं लगता, और इसलिए यदि वह दूसरे पुरुष की हो जाती है तो भी वह व्यभिचारिणी नहीं है। देखिए, अब यह मत समझिए कि व्यवस्था मर गई है और व्यवस्था पाप की प्रकृति जैसी बुरी भी नहीं है। व्यवस्था परमेश्वर की है और वह अच्छी है, पर सच्चाई यह है कि व्यवस्था हमें उद्धार नहीं दे सकती, हमें परमेश्वर के सामने धर्मी नहीं ठहरा सकती। आपको याद होगा कुछ दिनों पहले हमने बात की थी पुराने नियम में दी व्यवस्था के बारे में, जिसमें बलिदान हेतु विधान और नियम है और नैतिक और सिविल विधान है, कानून है। पौलुस यहाँ बस यह बताने की कोशिश कर रहा है कि इन विधानों से, नियमों से हम आजाद हैं। पर इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह नहीं है कि अब हम किसी का खून कर सकते हैं या व्यभिचार करने की हमें खुली छूट है, चोरी कर सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं, वो ठीक हो गया।
नहीं, नैतिक रूप से जो तब गलत था वो अब भी गलत है, हमेशा गलत रहेगा, पर हम व्यवस्था से आजाद हैं। इसका मतलब यह है कि उद्धार के लिए या आत्मिक उन्नति के लिए व्यवस्था पालन पर हम निर्भर नहीं हैं। जब आप व्यवस्था पालन के द्वारा उद्धार पाने की कोशिश करते हो तो आप रोज सुबह उठते हो, कमर की पेटी जो बेल्ट होती है वो बांधते हो और व्यवस्था की छोटी-छोटी जरूरतें, छोटे-छोटे नियम, वो सब कुछ पूरा करने की कोशिश करते हो। और क्योंकि यह करने की ताकत किसी के पास होती नहीं है तो फिर रात तक आते-आते हम थक जाते हैं। व्यवस्था एक बहुत बड़ा बोझ है। व्यवस्था उन्नति नहीं लाती। अपने आप से कहिए, व्यवस्था उन्नति नहीं लाती। पूरी गलातियों की पत्री इसी एक सच्चाई के ऊपर को जोर देते हुए लिखी गई थी। रोमियो में यह पूरा अध्याय इसी बात पर जोर देते हुए लिखा गया है कि व्यवस्था, विधान, नियम हमें हम में उन्नति नहीं ला सकते। व्यवस्था हम में कोई बदलाव नहीं ला सकती। नियम कानून हमें कुछ समय के लिए किसी विशेष तरह से आचरण करने के लिए प्रेरित तो कर सकते हैं, खासतौर से अगर उनके साथ इनाम या फिर सजा का प्रावधान रहे, पर वह हमारे प्रेम को गहरा नहीं कर सकते, वह हमारे रिश्तों को मजबूत नहीं कर सकते, वह मानसिक या आत्मिक उन्नति नहीं ला सकते। अगर आप माता-पिता हैं और आप अपने बच्चों को हर चीज के लिए केवल और केवल नियम देते हैं और खुद से कोई भी निर्णय ले-, लेने नहीं देते, तो वयस्क होने पर खुद से निर्णय लेने के लिए उनमें परिपक्वता कितनी होगी? शून्य, जीरो, कोई चांस ही नहीं है। नियम कानून व्यवस्था का या तो बिना दिमाग लगाए लोग पालन करते हैं या फिर उसका विद्रोह करते हैं, पर उससे बदलाव नहीं आता। बदलाव लाने के लिए, उन्नति लाने के लिए, बढ़ोतरी लाने के लिए नियमों से और विधान से अधिक कुछ चाहिए, ज्यादा कुछ चाहिए। बदलाव तब आता है जब आपके हृदय में कुछ होता है। आत्मिक उन्नति का अर्थ है कि आपका परमेश्वर के साथ एक रिश्ता और ज्यादा गहरा हो रहा है। और जैसे कि मैंने पहले कहा, नियम प्रेम नहीं जगा सकता, रिश्तों को मजबूत नहीं कर सकता। हाँ, परमेश्वर ने व्यवस्था दी थी एक उद्देश्य के साथ। हम विश्वासी बने उससे पहले उनका महत्व है। विश्वासी बनने से पहले व्यवस्था हमें हमारी पापी प्रकृति को नियंत्रण में रखता है, पर वह हमें परमेश्वर के करीब नहीं ला सकता। वह केवल यीशु मसीह ही ला सकता है। और विश्वास करने के बाद भी व्यवस्था हमें परमेश्वर के मानकों और हमारे चरित्र के बीच अंतर को बताता है। इस बारे में हमने एक दो दिन और बात करेंगे, परंतु यह हमने न तो उन्नति, हमें न तो उन्नति ला सकता है और न बदलाव।
व्यवस्था दी गई थी और हम व्यवस्था के लिए मर गए हैं। पौलुस चार से छह आयातों में इसका कारण बताता है। हे मेरे भाइयों, ऐसे ही मसीह की देह के द्वारा व्यवस्था के लिए तुम भी मर चुके हो, इसलिए अब तुम भी किसी दूसरे से नाता जोड़ सकते हो, उससे जिसे मरे हुओं में से पुनर्जीवित किया गया है, ताकि हम परमेश्वर के लिए कर्मों की उत्तम खेती कर सकें। क्योंकि जब हम मानव स्वभाव के अनुसार जी रहे थे, हमारी पापपूर्ण वासनाएं जो व्यवस्था के द्वारा आई थी हमारे अंगों पर हावी थी, ताकि हम कर्मों की ऐसी खेती करें जिसका अंत मौत होता है। किंतु अब हमें व्यवस्था से छुटकारा दे दिया गया है, क्योंकि जिस व्यवस्था के अधीन हम बंदी बना, बनाया हुआ था, हम उसके लिए मर चुके हैं, और अब पुरानी लिखित व्यवस्था से नहीं बल्कि आत्मा की नई रीति से प्रेरित होकर हम अपने स्वामी परमेश्वर की सेवा करते हैं। पौलुस यहाँ उसी विवाह के उदाहरण को जारी रख रहा है। एक विवाह में अगर एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाए तो वह वापस विवाह कर सकता। पुराने नियम की व्यवस्था में भी इसकी अनुमति थी। वापस विवाह के साथ आती है नई प्रतिबद्धता, और नई प्रतिबद्धता के साथ आते हैं नए फल, नई खेती। यहाँ फल का मतलब बच्चे नहीं है जो आमतौर पर विवाह के फल या खेती माने जाते हैं, पर यहाँ फल का मतलब है एक नया रिश्ता। पौलुस यहाँ दो तस्वीर पेश कर रहा है। उस समय की जब हम व्यवस्था और धर्म के सहारे अच्छा बनने की कोशिश कर रहे थे, और फिर अब जब हम परमेश्वर के अनुग्रह से बंधे हुए हैं, और पांच और छह आयात में यही तस्वीर वो दे रहा है। जब वह कहता है, पढ़कर मैं वापस सुनाता हूं आपको, क्योंकि जब हम मानव स्वभाव के अनुसार जी रहे थे, हमारी पापपूर्ण वासनाएं जो व्यवस्था के द्वारा आई थी हमारे अंगों पर हावी थी, ताकि हम कर्मों की ऐसी खेती करें जिसका अंत मौत में होता है। अब ध्यान दें कि वह कहता है हम कर्मों की ऐसी खेती करें जिसका अंत मौत में होता है, मतलब हम मृत्यु के लिए फल पैदा करते थे। वह एक समस्या के बारे में बात करता है और उसकी प्रक्रिया के बारे में बात करता है। समस्या क्या थी? हम अपनी पापपूर्ण इच्छा के वश में थे, और फिर वह प्रक्रिया के बारे में बात करता है जिस पर हम इसी सप्ताह काफी गौर करने वाले हैं। प्रक्रिया है कि व्यवस्था जो हमारे अंगों में पापपूर्ण वासनाएं जगाती है। अब यह आश्चर्यजनक है, व्यवस्था जिसका काम है हमें पाप करने से रोकने का, हमें नियंत्रण में रखने का, वह कैसे पापपूर्ण वासनाएं जगा सकती है। अब यह एक और फितरत है हमारी, जब कोई एक नियम बना दे हमारे लिए, एक फितरत है, कोई नियम बना दे, कुछ करने से मना करे तो वही काम बार बार करने का मन करता है। एक बच्चों को बोलिए इस चीज को हाथ मत लगाना, बच्चा बार बार उसी तरह देखेगा, उसका मन करेगा उसको हाथ लगाने का, कोशिश करेगा उसे हाथ लगाने की। देखो तो सही क्यों हाथ लगाने से मना किया है। हमने देखा है जो भी काम करने से हमें मना किया जाता है, मन वही काम करने को करता है, उसी काम करने की इच्छा हर समय लगी रहती है। खैर इस बारे में पौलुस बाद में और बात करने वाला है। तो समस्या क्या है? पापपूर्ण इच्छा। उसकी प्रक्रिया क्या है? व्यवस्था।
जो उस इच्छा को, वासना को क्या करती है? हवा देती है। परंतु यह समस्या थी भूतकाल में, यह पहले था जब हम मसीह में नहीं थे। छठे आयात में फिर से एक बार पौलुस कहता है कि हम मर चुके हैं। पहले हम व्यवस्था के साथ बंधे हुए थे, हम उसके बंदी थे, पर अब हम छूट गए हैं, आजाद हो गए हैं। पर हम इसके लिए नहीं छूटे कि हम, हम में से, हम किसी, हम लोग कुछ भी चाहे वो करें, पर हम बंधन से छूट गए हैं ताकि हम आत्मा की नई रीति से प्रेरित होकर हम अपने स्वामी परमेश्वर की सेवा करें। फर्क देखिए, दो तस्वीरें हैं, एक गुलाम की या बंदी गृह में कैदी की जो काम करता है पर उसके पैरों में बेड़ियां बंधी हुई हैं और पीछे कोई होता है शायद डंडा लेकर या फिर चाबुक लेकर। यह है व्यवस्था। और दूसरी तस्वीर, शायद आप अभी भी वही काम कर रहे हैं पर अपनी मर्जी से, अपनी खुशी से, उसके लिए जिससे आप प्रेम करते हैं, जो आपसे प्रेम करता है। आप मुक्त हो सेवा करने के लिए, आपको छुटकारा मिला है प्रेम करने के लिए। किसी का दबाव नहीं है, जोर जबरदस्ती नहीं है, पर खुशी से, खुशी के लिए आप सेवा करने के लिए आप काम कर रहे हो। तो अभी जब हम प्रार्थना में चले तो कुछ क्षण यीशु मसीह से बात करते हैं और, और उससे पूछते हैं कैसे आज उसकी सेवा हम कर सकते हैं। यीशु, धन्यवाद कि तूने हमें नए तरह से जीने का मौका दिया। मेरी खुद की ताकत से नहीं, नियमों के पालन करते करते मैं थक गया था, पर तूने इन नियमों से मुझे आजाद किया, छुटकारा दिया कि आत्मा की रीति से तेरी सामर्थ्य के सहारे मैं सेवा कर सकूं। मैं दिखावा करने के लिए, किसी प्र-, किसी को प्रभावित करने के लिए मैं ऐसा काम नहीं करना चाहता। मैं सेवा या अच्छा काम यह सोचकर नहीं करना चाहता कि इससे तू प्रसन्न होगा और मेरे को स्वर्ग में स्थान देगा, पर इसलिए क्योंकि मैं तुझसे प्रेम करता हूं, क्योंकि तूने मुझसे प्रेम किया है। धन्यवाद यीशु, तेरे प्रेम के लिए, तेरे अनुग्रह के लिए। यीशु तेरे नाम से प्रार्थना करता हूं, आमीन। व्यवस्था के बंधन से मुक्त होने का मतलब क्या होता है? आज हमने इस विषय को केवल छुआ भर है। कल इस बारे में थोड़ा सा और गहराई से बात करेंगे। तो कल तक के लिए आज्ञा चाहूंगा। परमेश्वर की महिमा हो।